हेलो दोस्तों, आप लोगों को मेरे चैनल Gulab study classes में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग सामान्य विज्ञान के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन को देखेंगे जो बार-बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका पहला प्रश्न है, आंसुओं में कौन सा पदार्थ घुला रहता है? आंसुओं में कौन सा पदार्थ घुला रहता है? इन चारों ऑप्शन में से राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सामान्य नमक। सामान्य नमक इसका राइट आंसर होगा। आपका दूसरा प्रश्न है, लोहे पर जंग लगती है। ऑप्शन ए फेरिक ऑक्साइड से, ऑप्शन बी जलयोजित फेरस तथा फेरिक ऑक्साइड से, ऑप्शन सी क्षारकीय फेरस एवं फेरिक कार्बोनेट से, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी कारण से। तो इसका राइट आंसर होगा उपयुक्त सभी कारणों से लोहे पर जंग लगती है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, इंसुलिन की खोज की थी। इंसुलिन की खोज की थी ऑप्शन ए बेंटिक ने, ऑप्शन बी डोमेक ने, ऑप्शन सी रोनाल्ड राज ने और ऑप्शन डी हार्वे ने। तो इसमें से राइट आंसर होगा ऑप्शन ए बेंटिक ने इंसुलिन की खोज की थी। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, वनस्पति तेलों को घी में परिवर्तित किया जाता है। ऑप्शन ए ऊष्मा उपचार से, ऑप्शन बी हाइड्रोजनीकरण द्वारा, ऑप्शन सी ऑक्सीकरण द्वारा, ऑक्सीजन द्वारा, ऑप्शन डी एंजाइमों के द्वारा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी हाइड्रोजनीकरण के द्वारा वनस्पति तेलों को घी में परिवर्तित किया जाता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक मिश्र धातु है? ऑप्शन ए जस्ता, option B steel, option C सीसा और ऑप्शन डी एल्यूमिनियम। तो इसमें से राइट आंसर कौन है जो एक मिश्र धातु है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी स्टील, जो कि एक मिश्र धातु है। स्टील इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी ईंधन गैस नहीं है? ऑप्शन ए भाप अंगार gas, option B producer gas, option C हास गैस, ऑप्शन डी मार्श गैस। तो इसमें से कौन सा है जो ईंधन गैस नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी हास गैस। हास गैस एक ईंधन गैस नहीं है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व प्रबल क्षारीय ऑक्साइड बनाता है जब ऑक्सीजन में जलता है? Option A phosphorus, option B sodium, option C लोहा और ऑप्शन डी गंधक। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर है option number B sodium. Sodium इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, फेदम है। फेदम है ऑप्शन ए मछली होती है, ऑप्शन बी एक पौधे का नाम है, ऑप्शन सी एक बर्तन को कहते हैं और ऑप्शन डी एक माप है। तो फेदम इस चारों ऑप्शन में से क्या होगा? तो इन चारों ऑप्शन में से ऑप्शन डी एक माप है। फेदम एक माप होती है।
आपका नेक्स्ट प्रश्न है, रिचल स्केल किसके नापने में प्रयोग होता है? तो रिचल स्केल किसके नापने में प्रयोग होता है? ऑप्शन ए भूकंप की तीव्रता, ऑप्शन बी वायु की गति, ऑप्शन सी समुद्र की गहराई और ऑप्शन डी शरीर का ताप। तो इसमें से राइट आंसर है ऑप्शन ए भूकंप की तीव्रता। भूकंप की तीव्रता नापने के लिए रिचर स्केल का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, डायनामाइट के आविष्कारक निम्न में से कौन है? Option A Einstein, option B Newton, option C Alfred Nobel और ऑप्शन डी मैडम क्यूरी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा इन चारों ऑप्शन में से? इसका राइट आंसर है option C Alfred Alfred Nobel, जो कि डायनामाइट के आविष्कारक है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त किया जाता है। तो ऑप्शन है ए सोडियम कार्बोनेट से, ऑप्शन बी जिप्सम से, ऑप्शन सी यूरिया से और ऑप्शन डी कार्बन से। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे प्राप्त किया जाता है इन चारों ऑप्शन में से बताओ। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी जिप्सम से। जिप्सम से प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, चिकित्सा व युद्ध में उपयोग के लिए किन किरणों पर नवीनतम अनुसंधान हो रहा है? ऑप्शन ए एक्सरे किरण, ऑप्शन बी लेजर किरण, लेसर किरण और ऑप्शन सी गामा किरणें और ऑप्शन डी कैथोड किरणें। तो इन चारों ऑप्शन में से राइट आंसर होगा ऑप्शन बी लेसर किरणें। लेजर किरणें इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, रडार में किस प्रकार की तरंगें होती है? ऑप्शन ए विद्युत तरंगे, ऑप्शन बी विद्युत चुंबकीय तरंगे और ऑप्शन सी ध्वनि तरंगे, ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसमें कौन आंसर होगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी विद्युत चुंबकीय तरंगे, जो कि रडार में प्रयुक्त तरंगे होती है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, आकाश के नीले दिखाई देने का मुख्य कारण है। ऑप्शन ए सूर्य की रोशनी नीली होती है, ऑप्शन बी वायुमंडल में उपस्थित धूल आदि के कणों द्वारा सौर किरणों का प्रकीर्णन, ऑप्शन सी प्रकाश परावर्तन और ऑप्शन डी प्रकाश अपवर्तन। तो इसमें से राइट आंसर कौन होगा? ऑप्शन बी वायुमंडल में उपस्थित धूल आदि के कणों द्वारा सौर किरणों का प्रकीर्णन इसका राइट आंसर होगा, जिसके कारण से आकाश नीला दिखाई देता है। अगला प्रश्न है, तेज गति से आता हुआ वाहन हार्न बजाता है तो उसका पिच क्या होगा? ऑप्शन ए उतना ही सुनाई देगा, ऑप्शन बी अधिक सुनाई देगा और ऑप्शन सी कम सुनाई देगा और ऑप्शन डी है पहले कम और फिर अधिक। तो इसमें से राइट आंसर क्या होगा बताओ? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी अधिक सुनाई देता है। ऑप्शन बी अधिक सुनाई देता है। ठीक है, आपका अगला प्रश्न है, सूती और ऊनी रेशों में अंतर ज्ञात किया जा सकता है। ऑप्शन ए दिया है छूकर, ऑप्शन बी है जलाकर और ऑप्शन सी है सोडियम हाइड्रोक्साइड से क्रिया कराकर और ऑप्शन डी है H two S O four से क्रिया करा के। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी जलाकर। सूती और ऊनी रेशों के मध्य में अंतर ज्ञात किया जाता है जलाकर। ठीक है, आपका नेक्स्ट प्रश्न है, बर्फ पर दाब बढ़ाने से उसका गलनांक क्या होगा? तो ऑप्शन दिया है ए घट जाएगा, ऑप्शन बी बढ़ जाएगा, ऑप्शन सी अपरिवर्तित रहेगा और ऑप्शन डी शून्य हो जाएगा। तो बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए घट जाएगा। बर्फ पर दाब बढ़ाने से उसका गलनांक जो होता है वह घट जाता है। आपका अगला प्रश्न है, गर्मियों में सफ़ेद कपड़े क्यों पहने जाते हैं? तो ऑप्शन ए है उष्मा के खराब अवशोषक है, ऑप्शन बी है सस्ते होते हैं, ऑप्शन सी आकर्षक होते हैं और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा इन चारों ऑप्शन में से? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए उष्मा के खराब अवशोषक है। ठीक है, उष्मा के खराब अवशोषक होते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से गलत कथन कौन सा है? ऑप्शन ए लोहा पानी में डूब जाता है, ऑप्शन बी लकड़ी पानी पर तैरती है, ऑप्शन सी पारा पानी पर तैरता है और ऑप्शन डी पारे में लोहा तैरता है। तो इसमें से गलत कथन कौन सा है बताओ? ऑप्शन सी पारा पानी पर तैरता है, जो कि गलत कथन है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी पारा पानी पर तैरता है, जो कि गलत है। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, संतरे में कौन सा विटामिन अधिक होता है? तो ऑप्शन ए डी है डी विटामिन, ऑप्शन बी है ए विटामिन, ऑप्शन सी है सी विटामिन और ऑप्शन डी है बी विटामिन। तो संतरे में कौन सा अधिक विटामिन पाया जाता है ये तो सब जानते हैं दोस्तों। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, सी विटामिन, जो कि अधिकतर खट्टे फलों पर पाया जाता है विटामिन सी। धन्यवाद दोस्तों यह वीडियो देखने के लिए। यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक Subscribe करना ना भूलें।